अगर आप भी खुद का बॉस बनना चाहते हैं और अपने क्रियेटिव आइडिया पर काम करना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेलपूर रने वाला है क्योंकि आज हम आपके लिए ऐसे जानकारी लाएं हैं जो आपको गाइड करेगी अपना खुद का बॉस बन खड़ा बिजनस खड़ा करने में क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपना खुद का बिजनस कैसे शुरू कर सकते हैं इसके लिए एक ऐसे कोर्स की जानकारी हम आपको देंगे जो आज के टाइम में बहुत ही जादा यूसफुल है और जिसका नाप है 21st Century Skill 21st Century Skill आज के टाइम में हर विजनस में हर वर्क में और आपकी स्ट्रडी में साथ ही आपको अपने पाट टाइम वर्क के लिए अगर कुछ अपना कुद का स्टार्ट करना चाते तो इसमें बहुत ही है तो 21st Century Skill में हम क्या-क्या लर्ण करेंगे ये कैसा कोर्स है और इसमें हम क आपको अच्छे से अभी जानकारी देना चाहते हैं तो बने रहे हमारे साथ फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है 21st Century Skill entrepreneur के लिए इस skill में हम 27 courses लर्ण करते हैं तो 27 courses में हम क्या-क्या लर्ण करते हैं आज मैं आपको डीटेल से बताऊंगी और अब अगर ये कोर्स इस कोर्स में हम क्या-क्या सीख सकते हैं मैं आज आपसे detail में शेयर करूँगी तो चलिये-चलते हैं 21st Century Skill for Entrepreneur फर्स्ट कोर्स है एडवांस एक्सल, सेकेंड नमर पे आता है बुक राइटिंग और पब्लिक्शिंग, थर्ड नमर पे आता है बिजनेस नेटवर्किंग, जो आज की टाइम में आपको नेटवर्क और नेटवर्थ के बाड़े में जो भी डीटेल जान करिया उस पे आप व प्रेजेंटेशन, सिक्थ नमर पे आता है डिजाइन यूर आउन वेबसाइट, सेवन्थ नमर पे है इमोशनल इंटेलिजेंस फोर अंतरपे नियूरर, इट्थ नमर पे आता है इंग्लिश फोर बिजनेस, जो आज के टाइम में हम जैसे जानते हैं कि इंग्लिश सबसे ज एक्टिव इमेल, जो आज के टाइम में इमेल से मैसेज जो जाता है, हमारे प्रोफेशनल जो भेजते हैं वो आप यहां से डिजिटली लर्न कर सकते हैं, इलेवन्थ नमर पे आता है वीडियो इंफ्लूएंस, जो यूटूब चैनल जिसके होती है, उसके लिए ये कोर्स ह वीडियो इंफ्लूएंस, त्वैल्थ नमर प्याता है लर्निंग एक्सल, थर्टिंथ नमर पे है प्रेजेंटिंग ओन आंतरपिन्योर, आप प्रेजेंट कैसे करते हैं अपने वर्क को, यह इसमें बताया जाएगा, फॉर्टिंथ नमर पे है पर्शनल ब्रांडिंग, दो करियर, आप एक बेश्ट मोटिवेशनल बन सकते हैं यह फिर अपने वेबिनार को वेश्ट तरीके से कर सकते हैं。 19 नमर प्याता है रिस्क मैनेजमेंट, 20 नमर प्याता है स्पाइस, स्पाइस जो एक पूर्स है ये पूरी तरह से डिजिटल है और बिजनस में यूज होता है, इसका पूरा मतलब होता है स्मार्ट प्रेजेशन फोर इंवेस्टर, कस्टमर्स एंड इप्लॉईजमेंट, 21 नम नमर प्याता है स्ट्रेस मैनेजमेंट, 24 नमर प्याता है टीम मैनेजमेंट, 25 नमर प्याता है टाइम मैनेजमेंट, 26 नमर प्याता है ट्वीटर फोर बिजनस, 27 नमर पे हमारा आता है वाइस एंड एसेंट, तो इस टाइप से हम देखते हैं कि हम अपने वर्क को कैसे ग्रो को डीजिटली ले जाईए या फिर आप अपने वर्क को वर्क के डवलपमेंट के लिए डिजाइन कीजिए तो आप इस को करने के बाद एक ऐसे नॉलेज को गेंड करेंगे एक ऐसे स्कील को डवलप करेंगे जो आज की टाइम में 21st सेंचुरी में यूज होता है और हर फिल्ड में यूज हो रहा है बिजनेस वर्क डिजिटल वर्क या फिर आप प्रोफेशनल अगर वर्क है आपका गौर्मेंट जॉब में एंप्लॉई है या फिर आप टीम मैनेजमेंट करते हैं या फिर एक पब्लिक स्पीकर आप है तो आ आज के टाइम में पूरी तरह से डिजिटल है और ग्रोथ पर है यानि फर्स्ट नंबर पर हमारा 21st सेंचुरी स्कील ही चल रहा है इसके साथ अगर आप e-commerce का भी कोर्स कर लेते हैं तो वो यह दोनों कोर्स मिला करके एक ऐसा स्कील डवलप करता है जिसके थूँ आप किसी भी ऑफिस में या खुद के बिजनेस में या अपने वर्क में इस स्कील को के जरीए आप अच्छा कासा अर्न कर सकते हैं तो फ्रेंड्स हमारे साथ अपना कीमती टाइम देने के लिए हमारे साथ बने रने के लिए हमारे वीडियो को लाइक करने के लिए सब्सक्राइब कर करने के लिए चैनल को उजाते हैं ज्यादा शेयर करें